न्यूजीलैंड के केपटाउन में खेले गए सांस रोक देने वाले मैच में दक्षिण अफ्रीका ने आखिरी के कुछ ओवरों में बाजी मार ली है। दक्षिण अफ्रीका ने भारत को आखिरी वनडे में चार रन से हराकर मैच के साथ साथ सीरीज भी तीन जीरो से अपने नाम कर ली है। तीसरे मुकाबले में दक्षिण अफ्रीका ने दो सौ अट्ठासी रन का लक्ष्य दिया था। जवाब में भारतीय टीम उनचासवें ओवर में दो सौ तिरासी रन बनाकर ऑल आउट हो गई। मैच में एक वक्त तो ऐसा आया जब दीपक चहर ने भारत को जीत के दहलीज पर लाकर खड़ा कर दिया था, लेकिन उसके बाद भी भारत को एक बहुत ही बड़ी और शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा। इस हार के साथ ही KL Rahul के नाम कई सारे शर्मनाक रिकॉर्ड उठ गए हैं। इस सीरीज पर भी सवाल उठ रहे हैं। Left handed batsman Rishabh Pant ने भी भारत में वनडे में मिली हार के बाद एक बहुत ही बड़ा बयान दिया है जो आपको भी चौंका देगा। जी हां, Rishabh Pant ने गुस्से में आकर जो खुलासा किया है वो आपको भी हैरान करेगा। आइए जानते हैं Rishabh Pant ने क्या कहा इस एक खास रिपोर्ट में। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको क्या लगता है टीम इंडिया का नया कैप्टन रोहित के बाद किसे बनाना चाहिए, Rishabh Pant या KL Rahul? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाएं ताकि क्रिकेट जगत की तमाम बड़ी अपडेट आप तक पहुंचती रहे। खैर, Rishabh Pant ने क्या कहा वो तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन हम आपको ये भी बताना चाहेंगे एक वक्त दीपक चाहर ने इकतीस गेंदों पर अर्धशतक लगाकर मैच को करीब ले गए थे। ऐसा लग रहा था कि वो मैच जीता कर ही वापस जाएंगे। हालांकि चौंतीस गेंदों पर चौवन रन बनाकर चाहर आउट हो गए। इसके बाद जसप्रीत बुमराह और युजवेंद्र चहल जीत नहीं दिला सकी। भारतीय टीम जैसे ही ऑल आउट हुई वैसे ही दीपक चाहर भावुक हो गए और रोने लगे। ये नजारा कैमरे में भी कैद हो गया। पूर्व कप्तान एम एस धोनी की कप्तानी में टीम इंडिया लक्ष्य का पीछा करते हुए नब्बे फीसदी मैचों को जीत लेती थी, लेकिन धोनी की रिटायरमेंट के बाद अब ऐसा देखने को नहीं मिलता। लक्ष्य का पीछा करने उतरी टीम इंडिया की शुरुआत अच्छी नहीं रही थी। Virat Kohli और शिखर धवन ने पहला विकेट गिरने के बाद अर्धशतक जड़ टीम को मजबूत स्थिति में पहुंचा दिया था। वहीं दक्षिण अफ्रीका से मिले दो सौ अट्ठासी रन के लक्ष्य का पीछा करते हुए भारतीय टीम दो सौ तिरासी रन पर धाराशायी हो गई। बुमराह टेस्ट और वनडे दोनों प्रारूपों में विश्व के बेहतरीन गेंदबाजों में से एक हैं, लेकिन पिछले कुछ सालों से नई गेंद में उनका प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा है। दो हज़ार उन्नीस विश्व कप के बाद उन्होंने वनडे में बारह पारियों में पावर प्ले में तिरपन ओवर की गेंदबाजी की है, इसमें सिर्फ एक ही विकेट चटका सके हैं। वहीं बात करें भुवनेश्वर कुमार की तो उन्होंने दो हज़ार उन्नीस विश्व कप के बाद पावर प्ले में इकतालीस ओवर गेंदबाजी की है, उसमें सिर्फ तीन ही विकेट चटका सके हैं। यही कारण है कि भारत का रिकॉर्ड विश्व कप के बाद पावर प्ले में सबसे खराब रहा है। मैच के बाद कोच Rahul Dravid ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो कहा कि ड्रेसिंग रूम को लेकर माहौल में कुछ गड़बड़ तो लग रहा है। द्रविड़ ने कहा, मुझे लगता है ये हमारे लिए एक आंख खोल देने वाला मैच रहा। यह एक दिवसीय टीम के साथ मेरी पहली सीरीज थी। हमने लंबे समय के बाद एक दिवसीय मैच खेला। अच्छा है कि विश्व कप बहुत दूर है, हमारे पास फिर से संगठित होने का समय है। टाउन में तीसरे मुकाबले में हार के साथ भारत का वनडे सीरीज में सुपड़ा तो साफ हो गया। मुकाबले में हार के साथ ही KL Rahul के नाम एक शर्मनाक रिकॉर्ड बना दिया, जो आज तक किसी भारतीय कप्तान ने नहीं बनाया। KL Rahul बतौर वनडे कप्तान शुरुआती तीन मुकाबले हारने वाले पहले कप्तान बन गए हैं। लेकिन अब आइए जानते हैं आखिर Rishabh Pant ने क्या कहा। उन्होंने अपनी बैटिंग पर कहा, मैं कई बार सिंगल्स या डबल्स के लिए बाहर निकल रहा था, ऐसा नहीं है कि मैं हर बार आक्रामक शॉट खेलने के लिए बाहर निकल रहा था। Rishabh Pant ने Virat Kohli का जिक्र करते हुए कहा, हमारे बीच हमेशा पॉजिटिव बातें होती है, वे मुझे खेलने को लेकर बताते हैं और मैं कैसे अपने स्ट्रोक खेल सकता हूं उसे मैं नेट पर प्रैक्टिस करता हूं और फिर यहां पर खेलता हूं। Pant ने भारत की लगातार हार पर कहा, हम इस तरह की टीम नहीं जो इस तरह से मैच हार जाए। हमें अपनी गलतियों से सीखना होगा और आगे ध्यान रखना होगा। गलतियां तो हर किसी से होती है, लेकिन उन गलतियों को नहीं दोहराना होगा। लेकिन कहीं ना कहीं मैं अपने खराब शॉट से भी चिंतित हूं। मैं अपनी टीम मैनेजमेंट से अपने शॉट चयन को लेकर बात करूंगा, कब और कहां मुझे शॉट खेलना चाहिए, इसको लेकर मैं Kohli और द्रविड़ से बात करता रहता हूं। लेकिन कहीं ना कहीं भारत के इस तरह के प्रदर्शन को लेकर बेहद ही खराब रहा। जो भारत का टॉप ऑर्डर बल्लेबाज अच्छा प्रदर्शन तो करता है, लेकिन मिडिल ऑर्डर में हम आकर फंस जाते हैं। गेंदबाजी में भी वो कहर नहीं बरपाया गया है। लेकिन आप क्या सोचते हैं Rishabh Pant के बारे में? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर बताएं।